आपके पास एक समस्य लेकर रहा हूं बताइए क्या समस्य है बताने में थोड़ी सी हिच की चाट तो हो रही है लेकिन समझ में नियारा आपसे कैसे चर्माने की कोई बात नहीं है आप मुझे खुल के बताइए कि आपको क्या प्रोवर्म है तरसल डॉक्टर बात ये कि अभी मेरी लाइफ हुए अच्छी चल रही है लेकिन मेरा स्टैमिन से रेलिटिव सवाल है कि कैसे मैं अपनी सेक्स पावर को बढ़ा हूं जी मैं बिल्कुल बताना चाहूंगी आपको कि आपकी मेरी लाइफ अच्छी चलने के बाद भी आपने मुझ से कोस्टन किया जैसे कि ब बुरुष किया नाय धोये उसके बाद खाली पेट आप साथ खजूर कम से कम खाये तो आपको बहुत आराम लगेगा खजूर के साथ साथ आप याज अस्वगंदा भी लीजिए खजूर तो आप खाये ही और ये बहुत आसानी से आपके आसपास मार्केट में मिल जाएगा आपको परिशानी नहीं होगी ये मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है इसका पेश्ट बना लिजे और गजर का भी इस्तेमाल कीजे और हाँ लोकी के बीज का स्पंप बना लिजे जो मेल और फेमेल दोनों के लिए ही बहुत लाबकारी होता है अगर आप नियमित प्लच सभ जाते है आपका सेक्स करने का जैसे मन झालता है ऐसे में आप अपना ध्यान करता है यह अपको बिद करता है exercise से क्या होता है कि आपका blood circular अच्छा होता है अपकी बोड़ी अच्छी रहती है आप फिटनेस रहते हैं लेकिन वो योन शक्ति पे आप में इतना असर नहीं करेगा जितना की आपको घरे लूप चारे इस्तुमाल करें डोक्टर मैंने मुण में एक सवाल हो रहा है जब हम लोकी की सब्जी बनाते है तो बीज निकाल कर बनानी चाहिए या पूरी साबूद बनानी चाहिए नहीं आपको लोकी के बीज नहीं निकालनी चाहिए वो बहुत फाइदे मन्द होता है अकसर क्या होता है कि जब एक फिम शरी में भी गोदे सूवे उन्हें चाल लें और उन को पीज का सेवन करें वह आप Tejan शक्ति को भी बढ़ाएगा ओशरीर में भी थाकत देगा लेकिन जातर लोग नहीं करते हैं अकर वह लोकी के साथ आप वो बीज नहीं खाते हैं या अलग निकाल देते हैं आप चाहें तो उसकी अलग से सब्जी भी बना सकते हैं जो आपके लिए बहुत फायनेमंद होगी इसलिए मैं यह कहूंगी कि लोकी के साथ-साथ उसके बीज का सेवन करना भी बहुत जादा ज़री है यह आपी को न जादा कारगर है इसलिए आपको लोकी को बीज निकाल कर फैकने नहीं चाहिए बलकि उसकी सब्जी बना कर आप लोगों को खानी चाहिए आपको बहुत फायनेमंद होगी प्याज आप प्याज को यूही समझते होंगे कि सलाद के रूप में खा लिया तो उसका कोई स्वा एक हफते में आपकी सेक्स पावर कितनी बढ़ गई और आप अने अंदर एक अजीब से शक्ति फील करेंगे नो नो आपने बहुत अच्छा बता दिया है अच्छे से समझा दिया है लोकी के बारे में हम लोग तो मामूली सबजीयों के बीज निकाल कर कुड़े पैक दिया है थैंक यू दोक्टर साब यह तो बहुत असान और सरल है थैंक यू थैंक यू